नमस्कार साथियों, नई अपडेट के लिए जुड़े रहिए kumarGkstudynews के साथ। कमलेश के परिजनों ने सीबीआई जांच के चलते मंत्री हरीश चौधरी और उसका भाई मनीष चौधरी पर आरोप लगाते हुए सीबीआई टीम से अनुरोध किया है कि उनसे कड़ी पूछताछ कर रिमांड पर लिए जाएं। वहीं kamlesh Prajapat के परिजनों का कहना है कि इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए जांच करें। जब kamlesh Prajapat 15-16 वर्ष का था तब भी हरीश चौधरी को पता था kamlesh Prajapat तस्कर है, फिर भी उसे अपने साथ क्यों रखा, पुलिस को क्यों नहीं बताया। लेकिन जब kamlesh Prajapat को पचपदरा रिफाइनरी फर्म का काम मिलने पर हरीश चौधरी और मनीष चौधरी को व्यापारिक प्रतिस्पर्धा हुई और kamlesh Prajapat को सांडेराव पुलिस मामले में फंसवा देता है। कमलेश नाम हटाने के लिए बोलता है तो सांडेराव पुलिस कहती है हरीश चौधरी कह देंगे तो हटा देंगे। कमलेश हरीश चौधरी से मिलता है, हरीश चौधरी मना कर भाई से मिलने को बोलता है। वहीं हरीश चौधरी का भाई मनीष चौधरी नाम हटवाने के लिए 10 लाख रुपए लेता है, फिर भी नाम नहीं हटता है। कमलेश पैसा वापस मांगते हुए धमकी देता है, पैसा दो नहीं तो मार दूंगा। मनीष चौधरी जवाब में कहते हैं कि तुम जिंदा रहोगे तो मारोगे ना। वहीं साथ में सांडेराव पुलिस भी kamlesh Prajapat पर पैसों का दबाव बनाती है और नाम हटाने के लिए पैसों की डिमांड करती है। तो दोस्तों, इन तमाम बातों से पता चलता है हरीश चौधरी और मनीष चौधरी पूरे शक के दायरे में हैं। सीबीआई टीम द्वारा इनसे कभी भी गहनता से पूछताछ की सकती है और रिमांड पर लिया जा सकता है। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज आपसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।